देश में इलेक्शंस की शुरुआत हो चुकी है। तमाम सारी जो पार्टियां हैं, जो राष्ट्रीय पार्टियां हैं, जो क्षेत्रीय पार्टियां हैं, सब अपने अपने कैंडिडेट्स उतार रही हैं और सब अपने अपने कैंडिडेट्स के साथ अब उनका नाम की घोषणा कर रही हैं। और काफ़ी सारी पार्टियां हैं जिन्होंने कुछ कुछ सीटों के लिए अभी तक घोषणा नहीं की है। अब देश में जो चुनाव हो रहे हैं, इसमें लोगों की भावनाओं को, देश के विकास के लिए तमाम जो लोग हैं नेता, वो जनता की भलाई के लिए आ, अपना नामांकन भर रहे हैं। कुछ पार्टी से भर रहे हैं तो कुछ निर्दलीय उतर रहे हैं। जो निर्दलीय उतर रहे हैं उनकी अपनी क्या विचारधारा है, आ, उनकी अपनी क्या सोच है, उनसे ज़रूर जाननी चाहिए। इसी क्रम में हमारे साथ हैं Pramod Dhumal जी, जो Thane जिले से अपनी उम्मीदवारी, अपनी दावेदारी उन्होंने रखी है। Pramod Dhumal जी, स्वागत है आपका Metro City Samachar में।
Okay, thank you.
Sir, एक चीज बताइए, आप निर्दलीय उतर रहे हैं Thane मतदार लोकसभा से, लोकसभा सीट से, क्या कहेंगे?
मैं निर्दलीय जो Thane लोकसभा से चुनाव लड़ना चाहता हूँ, उसके लिए मेरे कई 124 मुद्दे हैं, वो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। भारत भ्रष्टाचार मुक्त करना करने का संकल्प है, भारत स्वच्छ प्रदूषण मुक्त करने का संकल्प है, त्रस्त नागरिक और नादुरुस्त रास्ते में जो अपघात होते हैं, अभी ये जो 2024 में कई लोग वहाँ पे एक्सीडेंट से मर गए हैं और उनका नियमन करने के लिए और ठेकेदारी का वो आडमुठेपना है, उसको उसको आला डालने के लिए, उसको सुधारित नियमन करने के लिए मैं उन और कैसा सुख का प्रवास पब्लिक का हो, इसके लिए मैं वो नियमन करूँगा अगर भावी खासदार के तौर से अगर चुन के आने के बाद। और उसमें थोड़े मुद्दे हैं, अनधिकृत बांधकाम में है, जो रोड के बाजू में है और वो उसमें उसके वजह से सब प्रदूषण होता है, लोगों का कोरोना से ऑक्सीजन का खत्म हो गया तो प्लांटेशन करने से ऑक्सीजन होता है, तो बिल्डिंग के काम ज़्यादा होते हैं वहाँ पे, तो वो बिल्डिंग के काम होने के वजह से क्या होता है, प्रदूषण ज़्यादा होता है, उसके लिए अपने को उसको आड़ा डालने का है, तो उसके लिए भी अपन नियमन करेंगे। और कई बेगोस, बोगस पेट्रोल पंप है, पेट्रोल चोरियाँ होती है और नाहक त्रास होता है और उसमें क्या ग्राहक जो है वो ज़्यादा पैसे देके कम पेट्रोल मिलता है, ऐसे कई कंप्लेंट है और कई पेट्रोल पंप भी सील हो गए हैं। और इस, इसको ठीक से करने के लिए, जैसे अच्छे पेट्रोल पंप का सुधार पेट्रोल पंप आने के लिए, उसके लिए अपन ये संरक्षण करें, कायदे के हिसाब से संरक्षण करेंगे। एचपी गैस जो अपने, अपने नागरिकों के लिए गैस दिया जाता है, वो गैस में मनमानी दर होते हैं, उसको अपन क्या करेंगे, उस गैस का अल्प दर, अल्प दर मतलब मिलेगा 200, हाँ कल भाव से कैसे मिलेंगे, उसके लिए अपन थोड़ा सा ध्यान देंगे और कायदा करेंगे। तो टूर्स और ट्रैवल्स और ये जो बसेस, रिक्शा, अनधिकृत रेडी पार्किंग वाले हैं और ये जो फेरी वाले हैं, सब लोग ने क्या किया, आने जाने वाले स्टेशन पे प्रवासियों को और ये सब लोगों को बहुत त्रस्त होते हैं वो लोग, तो उसके बारे में अगर ये थोड़ा सा गौर से ध्यान देते हैं तो उसमें क्या होता है, समस्या दूर हो जाती है। लेकिन ये नहीं हो रहा है, ऑल महाराष्ट्र में नहीं हो रहा है या सभी जगहों पे ऐसा ही मुद्दे हैं, तो उसको स्पेस देने के लिए अपन इसमें ध्यान देंगे। और कई ऐसे रिसोर्ट है, देसी दारू के दुकान हैं, कुंडन खाने, पानी पट्टी स्टॉल है, ये युवा उस पर युवा बर्बादी के पास जा रहा है, जैसे उसके, उसके लिए अपन सुधार उपक्रम करेंगे, उसके लिए सुधार उपक्रम करेंगे, इस तरह अपन ये नियमन करेंगे। और अपने महाराष्ट्र के हिंदुत्व में जो काम होने चाहिए थे, जो मराठा आरक्षण, जो जो उन्होंने किया था उसमें कम टक्केवारी में अपने को मराठा आरक्षण के लिए ये मिला, मतलब आरक्षण मिला। तो उसमें कहीं ऐसे भी ये है और अपूर्ण आरक्षण मिला जो समाधानकारक आरक्षण अभी तक जनता को मिला नहीं, मराठा हिंदू जनता को। तो उसके लिए अपन क्या करेंगे, देश के गढ़ किले वगैरह है उसका थोड़ा इतिहास लोगों के सामने लाएंगे और रंगरंगोटी का काम करेंगे। और रंगरंगोटी से क्या होगा, उसमें लोगों का आस्था रहेगी और वो देश में थोड़ा विकास हो जाएगा। बाकी है हॉस्पिटल और ये जो कोई मेडिकल कॉलेज कई कई ज़िले में नहीं है, जो मेडिकल कॉलेज होने से लोगों का ये हो सकता है, उसका बड़ा हो सकता है। तो मेडिकल कॉलेज हर ज़िले में होना चाहिए। तो उसके लिए लोग बाहर दूर जाते हैं, नागरिक क्या करते हैं, यहाँ से दिल्ली जाना पड़ता है, दुबई जाना पड़ता है। यहाँ अगर होते तो वो लोग वहाँ नहीं जाते थे। उसके लिए अपन नियमन बनाएंगे। अगर वो चांस मिलता है तो मेडिकल कॉलेज का बहुत बड़ा मुद्दा है। और उसके बाद में भारत इंडस्ट्रियल, भारत में जो इंडस्ट्रियल जो है काम कर रहे हैं उनके वार्डिस के वो बढ़ेगा तो लोगों को बेहतर आ जाएगा। और संकटग्रस्त महिला आश्रम जो है आश्रम होना चाहिए। संकटग्रस्त में लोग लोग जितने भी संकटग्रस्त जो नागरिक है, जो महिला संकटग्रस्त है, उसके बाद में संसार में तनाव होने के बाद वो दूर जाते हैं, तो उसके लिए कुछ ऐसा चारा नहीं है कि उसको ये चाहिए। तो हम संकटग्रस्त महिलाओं के लिए अपना आश्रम बनाएंगे। और बहुजन समाज एकता, जो अपना सब बहुजन है समाज, उसको एकता करने के लिए थोड़ा विकास करेंगे। और महिला सुरक्षा को का कानून गठित करेंगे। जो महिला सुरक्षा अभी असुरक्षित नहीं है, अभी बहुत सुरक्षित है, और पुलिस को उनको धन्यवाद देना चाहता हूँ। तो उसके लिए थोड़ा और अपन कानून सुरक्षा गठित करेंगे। और ये अपना ये कई मुद्दे हैं, ऐसे कई मुद्दे हैं शेतकरी लोगों के लिए है। शेतकरी के लोग ट्रैक्टर और सुविधा और लागवडी के बियाने, उनका हम लोग नियम गठित करेंगे, क्योंकि वो दिन रात खेती में मजदूरी करते हैं, उनको वैसा मेहनताना मिलता नहीं है। तो खेती वाले के लिए हम खेती वालों के लिए बहुत अच्छा कानून लाएंगे, ताकि उसको उनके जैसे दूध वो देते हैं दूध संघ में, तो उसी तरह उनको दूध संघ में दूध देने के बाद उनको बियाना भी मिले और उसको ट्रैक्टर कैसे मिल सकता है शासन की ओर से खेती चलाने के लिए, तब अनाज आ जाएगा। इसके लिए हम उनका एक कुछ नियमन बनाएंगे। और भारत में युवा महिला बेरोजगार है, उनको नौकरियां नहीं है, ही ही कई डिपार्टमेंट सरकारी निम सरकार में नौकरियां मिल नहीं रही है। लोग बेरोजगार घूम रहे हैं, आप अपने कोई पानी पूरी चला रहा है, कोई फोटोग्राफर चला रहा है, कोई क्या चला रहा है। तो उसके लिए कुछ हम एक केंद्र बनाएंगे मतदार संघ में, ताकि उधर नौकरी मिले। और आजकल के एम्प्लॉयमेंट एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज भी काम कर रहे हैं, बट उतना तादाद में काम नहीं हो रहा है, कई लोग युवा बे, बेरोजगार हुए, उसके लिए हम काम चलाएंगे। और माजी सैनिक जो है उनके लिए अपन विभाग में से अल्प दर में कैसा उनको घर मिल सकता है, जो उनके विधवा पत्नी है या उनको, उसके लिए हम लोग हेल्प करेंगे। भारत में कोई भूखा नहीं रहेगा, ये कहीं महाराष्ट्र में कई लोग जो जिनका कोई परिस्थिति नहीं है, मतलब उनको खाने के लिए अनाज नहीं मिलता, ताकि उनके नसीब में एक चपाती या एक रोटी नहीं है, उसके लिए हम मध्यम वर्गीय कुटुंब है, उसको प्रतिमाह राशन के ऊपर तो अल्प दर से मिलता है, लेकिन उनके लिए कुछ नहीं मिलता है। तो हर केंद्र में हम लोग जिस केंद्र में चुनाव लड़ रहा हूँ तो उधर तो मैं सोच रहा हूँ कि उनके लिए कुछ भोजन की व्यवस्था मैं महीने में दो बार या महीने में समझो इकतीस दिन में कर, करने की कोशिश करूँगा। और शालेय विद्यार्थी के लिए मैं मेरी मेरी एक फाउंडेशन ट्रस्ट है, इसके हिसाब से मेडिकल कॉलेज भी बनाने जा रहा हूँ और ये मेडिकल कॉलेज विरार वेस्ट में बन रहा है और उसमें विद्यार्थियों को उसमें नहीं, अभी शालेय विद्यार्थी जिला परिषद स्कूल है या फिर अपने ये स्कूल है जिला परिषद के, मतलब पालघर जिले में या फिर थाना जिले में, तो उनको मैं दफ्तर और ये उनको बुक हर साल में देता हूँ, तो ये मेरा कंटिन्यू चलते रहेगा जब तक ट्रस्ट मेरा लाइसेंस है तब तक चलते रहेगा। ये मुद्दा मेरा रहेगा। और महिला सैनिटाइज नैपकिन, मैं थाने जिला में कुछ छः मतदार संघ से लड़ रहा हूँ, तो उस हर सोसाइटी में मेरा एक संकल्प है कि वहाँ पे महिलाओं के लिए मैं एक सैनिटरी नैपकिन का मशीन का आयोजन करूँगा। ये मेरा एक संकल्प है और इसका प्रचार मैं सारे महाराष्ट्र में बाद में आने के बाद या न आने के बाद तो भी मेरा संकल्प चलते रहेगा। और मतदार संघ में जो पानी का प्रश्न जो रहता है, शौचालय का प्रश्न, कई मतदार संघ में इतना अंदर बाथरूम के लिए तीन तीन चार चार टॉयलेट रहते हैं, उसमें जाने को लोगों को लाइनें लगती है। तो उसमें ऐसा सोच रहा हूँ कि हर घर हर टॉयलेट ऐसा उसको मैं मानधन या किसी तौर के ऊपर मैं काम काम करके दे सकता हूँ। हाँ, मराठा हिंदू शान्नव कोळी ये लोग मंदिरें जो है वो कई मंदिरों का विकास नहीं हो रहा है। शान्नव कोळी मराठा जो ये मंदिर जो सब कई जिले में मतलब मोडकळीस आलेले आहेत, तो उस मंदिरों का अपन क्या विकास करेंगे दत्तक लेके, ये हमारा ट्रस्ट फाउंडेशन ट्रस्ट की ओर से हम लोग करेंगे। और उसका जितने भी महाराष्ट्र में मंदिर है उसको जितना भी अपने को सहयोग कर सकते उतना हम उसको सहयोग करके मंदिरों का विकास करने का हम लोग जिम्मा थोड़ा लेंगे। अगर थोड़ा हमको चुनाव में अगर कोई वोट्स मिलता है और थोड़ा सा आपके सामने हमको उबारने का मौका मिलेगा तो उस हिसाब से हम करेंगे। और फेरी वाली जो अनाधिकृत रास्ता लगत जो है उसमें बहुत परेशानी है, मतलब इतना विड़का है स्टेशन के बाहर कि आने जाने वाले को बहुत प्रॉब्लम्स होता है। मतलब कोई स्टेशन में ट्रेन पकड़ने जा रहा है या ब्रिज स्टेशन से वहाँ जा रहा है तो हाँ गर्दी भीड़ भाड़ में पर कई तकलीफें, एम्बुलेंस है, तकलीफ हो जाता है। तो उसका थोड़ा सा कई सालों से हम लोग हर महाराष्ट्र में देखते आए, उधर कोई नियमन होता नहीं है। तो अपन सोच रहे हैं कि कोई अपन ऐसे भी हम कर रहे हैं और बाद में भी अगर आपके सामने आते हैं तो भावी खासदार बन के तो कहीं हम लोग भी आपकी समस्या का ज़्यादा से करेंगे, क्योंकि हम फाउंडेशन ट्रस्ट के प्रेसिडेंट हैं, तो हमारा संकल्प दस साल से वही चल रहा है, मेडिकल स्कैम करना, कोरोना में लोगों को कई हम लोग ने मदद किया है। और पालघर जिले में आपको तो पता ही होगा क्योंकि मैं कभी एडवर्टाइज़ करता नहीं हूँ और मैं काम से बोलता हूँ, तो इस तरह। और बाकी जो कई बोगस गैरेज दुकान हैं और कई ऐसे रास्ते पे चलिए तो उसका कुछ ही परवाना नहीं, कई स्थानिक स्वराज्य संस्था देखती नहीं, कुछ नहीं, और उसके वजह से लोग आ, लोग लोगों को खई लूटा जाता है, कहीं से कहीं भी टैक्स, टैक्स लगा, सॉरी सर्विस टैक्स और वो ले लेते हैं और उसका कुछ ये नहीं, तो उसके लिए थोड़ा सा गैरेज वालों के लिए भी कुछ नियमन बनना चाहिए, क्योंकि उसके पास स्थायी संबंध लाइसेंस नहीं, परवाने नहीं, ऐसा सब इस तरह। जय हिंद, जय महाराष्ट्र। अभी इसके बाद में हम समस्या आप दे देंगे, समाधान हम करेंगे, हमारा काम चलते रहेगा और हम पूरे देश का विकास करने के लिए और अपने, अपने देश के साथ हम बने रहेंगे। और जय हिंद।
अच्छा, एक एक सवाल और मेरा बचता है सर, मुंबई आप ट्रैवल करते हैं, थाना आप ट्रैवल करते हैं, पालघर आप ट्रैवल करते हैं, इस दौरान 2012 से लेके अभी तक वो रास्ते पे हमेशा भीड़ भाड़ बनी रहती है, ट्रैफिक जाम होता है चार चार छः छः घंटे, तो उस बारे में आप क्या करेंगे?
हाँ, हाँ, हाँ। इसमें ऐसा प्रॉब्लम है, जो ये ट्रैफिक जाम होते हैं इसमें समस्या है अपने थोड़ी सी आरटीओ वाहतूक विभाग की, उन्होंने अगर अच्छे नियमन लाएंगे और जैसे कि एक रास्ता है, कोई भी रास्ते में
ट्रैफिक वाले कहते हैं सर हमको रोड ही नहीं मिल रही है, जगह पे इंक्रोचमेंट है, दुनिया भर का भीड़ भाड़ है, इस पे रोड पे साइड में पार्किंग्स है, महानगर पालिका कॉपरेट नहीं करती है, कार्रवाई नहीं करती है, रोड रास्ते पे भंगार गाड़ियाँ खड़ी है सालों से।
हाँ, तो उसके लिए उसको जो भंगार गाड़ियाँ है उसके लिए अपन उसको जुर्माना अपन उसको लगा सकते हैं और अभी ऑनलाइन टैक्स है उसको मार सकते, तो भी लोग सुधरते नहीं। लोगों ने भी थोड़ा सा सुधरना चाहिए और अपना अपना केयर करना चाहिए ताकि साथ।
फाउंटेन होटल का जो पॉइंट है वहाँ पे आपने कोई समस्या देखी है?
फाउंटेन होटल के होटल के पॉइंट के पहले बहुत अच्छी समस्या थी, लेकिन कई समस्या ब्रिज नए आने के वजह से कई समस्या छूट गई। और फाउंटेन का जो घोड़बंदर रोड जो चढ़ने वाला जो रोड है, वहाँ से जो ट्रैफिक लगी रहती है अंदर, जो घोड़बंदर से लेके अपन थाना जाते हैं, वहाँ पे ताकि काफ़ी तकलीफें रहते हैं, लोग कतार में रहते हैं। वहाँ पे एक बार कोई आदमी जाएगा तो वहाँ से वो निकल नहीं सकता है। और बट वो जो उधर की जो समस्या छूटने वाले वहाँ पे तो छः पदरीकरण होना चाहिए, ये मेरी आ, मांग है। अगर उन, मेरी मांग है तो मैं उसके लिए पत्र व्यवहार भी करूँगा। और वो छः पदरीकरण का जो मार्ग है, छः पदरीकरण वहाँ पे होने के लिए हम कोशिश में लगे रहेंगे।
और कुछ कहना चाहते हैं उन लोगों से ज, जिनके पास आप जाने वाले हैं, मतलब वोटर्स और आम जनता?
हाँ, तो मैं उनको आह्वान करता है, अभी मैं यहाँ पे पार्लियामेंट का इलेक्शन लड़ा रहा हूँ, तो मुझे थोड़ा सा यहाँ पे आप अच्छा सहयोग करेंगे तो मैं थोड़ा मैं कुछ कर सकता हूँ। और वैसे भी मैं सोशल फील्ड से सर्विसिंग ह्यूमैनिटी सर्विसिंग गॉड, मानव सेवा ईश्वर सेवा के माध्यम से तो मैं फाउंडेशन ट्रस्ट चला ही रहा हूँ और कई लोगों की सेवा पालघर जिले में किया हूँ। तो ये मेरा मेरा पूरा महाराष्ट्र में जाने का मैं सोच रहा हूँ कि ज़्यादा लोगों तक मैं कैसे पहुँचूँ और वहाँ पे कैसे समाज का कार्य करूँ, ये मेरा काम चालू ही है। और आप हमको थोड़ा सा हेल्प करेंगे और सहयोग करेंगे तो हम आएंगे।
धन्यवाद आपका। तो आप देख रहे थे ये Pramod Dhumal जी जो Thane लोकसभा सीट से अपनी दावेदारी के लिए उन्होंने आपको बताया कि किस तरीके से क्या क्या मुद्दे लेकर जनता के वो सामने आ रहे हैं। ये जनता पर है कि वो इन मुद्दों को किस तरीके से अपने उनके किसी के सहयोग से किसी नेता के सहयोग से या फिर आने वाले उम्मीदवारों के सहयोग से किस तरीके से वो उसे सॉल्व करना चाहते हैं और वो किसका समर्थन करते हैं। खैर फिलहाल ये जनता के हाथ में है, वो लोगों का किस तरीके से चुनाव करते हैं। हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद, आभार। देखते रहिए Metro City Samachar.